नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Pankaj Study Centre में। दोस्तों, झारखंड बोर्ड के लिए बहुत बड़ा खुश खुशखबरी आ चुका है कि झारखंड बोर्ड के बच्चे के लिए जो भी बच्चे परेशान हो रहे थे तो उसके लिए मॉडल सेट आ चुका है। उसके लिए मॉडल सेट जो है दोस्तों आ चुका है और हम इस पूरे वीडियो में मॉडल सेट की पूरी चर्चा करने वाले हैं। क्या है, कैसे है, आइए आपको बताते हैं वन बाय वन करके आपको क्वेश्चन दिखाते हैं। सबसे पहले आपको हम पैटर्न समझाते हैं कि आपके एग्जाम में किस किस पैटर्न के क्वेश्चन पूछने वाले हैं और किस प्रकार से क्वेश्चन आने की संभावना है, सारी चीजें डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो देखिए, सबसे पहले सामान्य निर्देश जो दिए गए हैं इसको आप ध्यान से पढ़ें। क्या लिखा गया है, हम इसको थोड़ा जूम कर दे रहे हैं आपके लिए। देखिए, लिखा हुआ है कि सभी प्रश्न अनिवार्य हैं और यहाँ पे लिखा है कि इस प्रश्न पत्र में उनचास, उनचास चार खंडों में विभाजित किया गया है। जो प्रश्न संख्या है उसको चार खंडों में विभाजित किया गया है, ए बी सी डी इस तरह करके विभाजित किया गया है। खंड ए में तीस प्रश्न है जो प्रत्येक प्रश्न एक अंक करके है। तो आप लोग को दोस्तों एक चीज पहले पता हो जाना चाहिए कि क्या कि सेक्शन ए में आपका टोटल तीस क्वेश्चन पूछने वाले हैं। टोटल कितने क्वेश्चन पूछने वाले हैं? तीस क्वेश्चन पूछने वाले हैं और प्रत्येक का जो मार्क्स नंबर है वो एक नंबर करके है, ठीक है। और खंड बी में टोटल दस प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न जो है दो नंबर करके होगा। अर्थात खंड बी से आपको दो नंबर करके दस प्रश्न मिलेगा तो बीस नंबर हो गया आपका, यहां से अचीव हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और तीस नंबर यहां से, तो तीस बीस कितना हो गया, पचास हो गया आपका, ठीक है। तो पचास नंबर आपका यहां से क्लियर हो जाएगा। फिर आपका सेक्शन सी में जैसे जाइएगा उसमें पांच प्रश्न आपको देखने के, देखने के लिए मिलेगा और वो भी चार अंक वाले, चार अंक वाले टोटल पांच प्रश्न मिलेंगे। पांच चौक बीस नंबर यहां से हो गया, तो पचास और बीस सत्तर नंबर का टोटल हो चुका है आपका, सत्तर नंबर हो गया। और जो खंड डी है, सेक्शन डी है, इसमें भी चार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा और ये चारों क्वेश्चन जो है ना मेरे साथियों, वो चारों क्वेश्चन पांच अंक का पूछा जाएगा, अर्थात पांच चौक बीस, यहां भी बीस नंबर का। तो आप देख रहे हैं सत्तर पहले हो चुका था और बीस फिर जुड़ गया, तो नब्बे नंबर का आपका एग्जाम होना है और दस नंबर का आपका प्रैक्टिकल होना है। तो होप सुन कि आप लोग पैटर्न समझ में आ गया होगा आप लोग को दोस्तों कि सेक्शन ए में जो है थर्टी क्वेश्चन पूछने वाला है। सेक्शन ए में जो है अपना दोस्तों थर्टी क्वेश्चन पूछेगा, जिसमें सारा का सारा एमसीक्यू क्वेश्चन होगा, ऑब्जेक्टिव प्रश्न होगा, सारा का सारा सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा। क्लियर दोस्तों? और जो सेक्शन बी है, सेक्शन बी में आपको दो नंबर वाला क्वेश्चन पूछेगा और दस क्वेश्चन टोटल देंगे। सेक्शन सी में पांच प्रश्न होंगे जो चार नंबर करके मिलेगा और सेक्शन डी में चार प्रश्न होगा जो आपको पांच नंबर करके मिलेगा। तो ये पैटर्न इस बार का है। I hope सुन के आप लोग को समझ में आ गया होगा। हम पूरा का पूरा पीडीएफ अपने टेलीग्राम चैनल mithlesh sir के नाम से जो टेलीग्राम चैनल है उसमें पूरा पीडीएफ डाल देंगे। तो ये अपना जो है क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग, वन बाय वन करके आ गया है। आप अभाज्य गुणनखंड विधि से आप निकाल सकते हैं कैसे निकलेगा। पहला क्वेश्चन ये है। दूसरा क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, तो ये ग्राफ में आप पीएक्स में शून्यकों की संख्या आपसे पूछा जा रहा है। ये जो ग्राफ आप लोग को दिख रहा है ना दोस्तों, इसमें पीएक्स में शून्यकों की संख्या बताइए। तो एक दो बार यहाँ किया है टच, तो इसका आंसर हो जाएगा दो। पीएक्स में शून्यकों की संख्या कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो ये सारे जो क्वेश्चन है देखिए, इसमें फिर तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि द्विघात समीकरण कौन सा है। ये चार अध्याय का क्वेश्चन है, बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए आप लोग का। ठीक है दोस्तों, नंबर फोर क्वेश्चन में क्या लिखा है, ये अध्याय आठ का है। I hope सुन कि आप लोग सारा क्वेश्चन देख लेंगे। फिर ये पांच नंबर देख लीजिए आप लोग, समांतर श्रेणी का है। इसका पूरा सॉल्यूशन हम इसके नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे, बिल्कुल बिल्कुल शानदार तरीके से इसका नेक्स्ट। और ये पीडीएफ अगर आप लोग को चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। क्लियर दोस्तों? दोस्तों वीडियो पसंद आए जानकारी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें इस प्रकार के लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।